हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर निशा बंसल, सहायक आचार्य EAFM राजकीय महाविद्यालय SUMERPUR से। आज के वीडियो में हम बात करते हैं BCom 3rd year के लिए प्रश्न पत्र प्रथम वित्तीय बाजार परिचालन। स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्रतिभूतियों का सूचयन, लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटीज़, जिसके अंतर्गत चर्चा करेंगे हम सूचयन का अर्थ एवं परिभाषा, सूचयन के उद्देश्य, सूचयन की प्रक्रिया और प्रतिभूतियों के सूचयन का निलंबन। तो इन टॉपिक्स पे हम चर्चा करते हैं। लेट अस स्टार्ट। आइए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं सूचयन के अर्थ एवं परिभाषा के बारे में। आखिरकार लिस्टिंग या सूचयन क्या होता है? तो देखिए, सूचयन क्या होता है। प्रतिभूति बाजार सॉरी वित्तीय बाजार में हम देखते हैं कि जब कोई भी कंपनी स्कंध विनिमय केंद्र के माध्यम से अपनी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करना चाहती है तो उसे उस स्कंध विनिमय केंद्र में अपनी प्रतिभूतियों को का रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होता है। तो इसके अंतर्गत आप ध्यान दीजिए, जब एक स्कंध विनिमय केंद्र किसी कंपनी के आवेदन करने पर उसकी प्रतिभूतियों को अपनी सूची में सम्मिलित कर लेता है तो यह सूचयन कहलाता है। अर्थात जब कोई भी कंपनी इस प्रकार से स्कंध विनिमय केंद्र में अपनी प्रतिभूतियों का व्यवहार करना चाहता है तो ऐसी स्थिति में वो स्कंध विनिमय केंद्र में एक आवेदन करता है कि उसकी प्रतिभूतियों की लिस्टिंग की जाए, उसकी प्रतिभूतियों का रजिस्ट्रेशन किया जाए। तो इस आवेदन के पर विचार करने के पश्चात आवेदन के नियम और शर्तों को यदि कंपनी पूरा करती है, जो इसेंशियल जो भी है उसमें उन सभी कंडीशंस को कंपनी पूरा कर देती है, ऐसी परिस्थिति में स्कंध विनिमय केंद्र अपने यहाँ पर उन प्रतिभूतियों की लिस्टिंग कर लेता है, सूचीयन कर लेता है। तो अब वह प्रतिभूतियाँ सूचीबद्ध प्रतिभूतियाँ कहलाती है। देखिए, ह्यूबनेर ने अपने क्या विचार प्रकट किए हैं इस बारे में। तो देखिए, ह्यूबनेर के अनुसार सूचयन का अर्थ उन प्रतिभूतियों से है जिनको व्यवहार हेतु स्कंध विनिमय केंद्र से अनुमति प्राप्त हो चुकी है तथा जिनकी वैधानिकता, सुरक्षा एवं कार्यकुशलता से केंद्र की प्रबंध समिति संतुष्ट है। अर्थात ऐसी प्रतिभूतियां जो किसी भी स्कंध विनिमय केंद्र में सूचीबद्ध हैं वो, अ, उन प्रतिभूतियों का सूचयन कहलाएगा। और साथ ही इन प्रतिभूतियों की वैधानिकता, सुरक्षा और कार्यकुशलता से जो, अ, स्कंध विनिमय केंद्र है उसका, उसकी प्रबंध संतुष्टि, अ, प्रबंध समिति इनके कार्य से, अ, संतुष्ट है, तो वो ऐसी स्थिति में वो सूचयन के लिए अपनी परमिशन दे सकती है। आगे नेक्स्ट देखते हैं।
सूचीयन के क्या उद्देश्य हैं? किसी भी कंपनी की प्रतिभूतियों को सूचीबद्ध कराने के पीछे उस कंपनी का क्या उद्देश्य रहता है? तो देखिए इसमें प्रतिभूतियों की विपणनशीलता, विनिमय साध्यता और तरलता में वृद्धि होती है। देखिए, जब भी किसी भी प्रकार से प्रतिभूतियों को सूचीबद्ध करा दिया जाता है, ऐसी सिचुएशन में उन प्रतिभूतियों को आसानी से क्रय विक्रय किया जा सकता है। तो इससे जब प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करना आसान हो जाएगा, उनकी विपणनशीलता में वृद्धि होगी, उनकी विनिमय साध्यता में वृद्धि होगी और जब क्रय और विक्रय के सौदे तुरंत हो जाते हैं तो तरलता में भी वृद्धि होती है। कंपनी जब भी चाहे लिस्ट सूचीबद्ध प्रतिभूतियों का विक्रय करके तरल प्राप्त तरल प्राप्त, तरलता प्राप्त कर सकती है, तरल मुद्रा प्राप्त कर सकती है। तो इस प्रकार से कंपनी की तरल, तरलता में भी वृद्धि होती है। नेक्स्ट देखिए, प्रतिभूतियों के व्यवहारों की निरीक्षण एवं नियंत्रण की व्यवस्था करना, यानी कि सूचीयन कराने का एक ऑब्जेक्ट ये भी है कि प्रतिभूतियों के जो भी व्यवहार हो रहे हैं, उनमें जो भी क्रय विक्रय के सौदे होते हैं, उनका आसानी से निरीक्षण और उन पर आसानी से नियंत्रण स्थापित किया जा सकता है। तो इस प्रकार से लिस्टिंग का एक ऑब्जेक्ट ये भी है कि प्रतिभूतियों का निरीक्षण किया, निरीक्षण और नियंत्रण आसान हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, निवेशकों के धन की सुरक्षा करना। देखिए, जब किसी भी प्रकार से कंपनी की प्रतिभूतियों का लिस्टिंग हो जाती है, सूची सूचीबद्ध हो जाती है प्रतिभूतियाँ, ऐसी सिचुएशन में निवेशकों को एक सुरक्षा प्राप्त होती है। निवेशकों को ये विश्वास हो जाता है कि अब उनका धन सुरक्षित रहेगा, क्योंकि ये कंपनी किसी भी प्रकार से फ्रॉड नहीं है, ये स्कंद विनिमय केंद्र में सूचीबद्ध है। इसका तात्पर्य यह है कि स्कंद विनिमय केंद्र ने किसी भी कंपनी को सूचीबद्ध करने से पहले उस कंपनी का पर्याप्त निरीक्षण किया होगा, उस कंपनी के बारे में पर्याप्त डिटेल या सूचनाएँ प्राप्त की होंगी। इस प्रकार से निवेशकों के धन की सुरक्षा बढ़ जाती है। नेक्स्ट देखिए, प्रतिभूतियों के विपणन की सुविधाएँ प्रदान करना। देखिए, जब भी कोई स्कंद विनिमय केंद्र में कंपनी की प्रतिभूतियाँ सूचीबद्ध हो जाती है, इसका तात्पर्य ये है कि उस स्कंद विनिमय केंद्र के अंतर्गत जो भी सुविधाएँ प्रदान की जाती है प्रतिभूतियों के क्रय और विक्रय से संबंधित, वो सारी सुविधाएँ उस कंपनी को भी प्राप्त होती हैं। तो इस प्रकार से कंपनी की प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करना आसान हो जाता है। उस स्कंद विनिमय केंद्र की समस्त सुविधाएँ और समस्त सुविधाएँ जो भी हैं वो स्कंद विनिमय केंद्र को भी, वो प्रतिभूतियों के विपणनकर्ता को, प्रतिभूतियों की कंपनी को भी प्राप्त होने लगती है।
नेक्स्ट देखिए, प्रतिभूतियों के सौदे को नियंत्रित करना। देखिए, जब सूचीबद्ध प्रतिभूतियाँ होती है तो उनके सौदों को स्कंद विनिमय केंद्र द्वारा नियंत्रित भी किया जाता है। तो जब प्रतिभूतियों के सौदों को नियंत्रित कराना होता है तो उनकी, उनका सूचीयन होना आवश्यक हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, सूचीयन की प्रक्रिया। देखिए, सूचीयन जो कराना है किसी भी कंपनी को, तो ऐसे सिचुएशन में उन्हें एक प्रोसेस पूरा करना पड़ेगा। क्या प्रोसेस रहता है उसके लिए? सूचीयन के लिए सबसे पहले यदि कोई कंपनी किसी भी मान्यता प्राप्त स्कंद विनिमय केंद्र में अपनी प्रतिभूतियों को सूचीबद्ध कराना चाहती है तो उसे सबसे पहले आवेदन पत्र भरना होगा। एप्लीकेशन एंड डॉक्यूमेंट्स जो है वो फिल करने होंगे। इसके अंतर्गत कंपनी क्या करेगी, आवेदन पत्र के साथ उसे क्या-क्या लगाने पड़ेंगे। देखिए, आवेदन पत्र भरेगी कि हम अपनी कंपनी की प्रतिभूतियों को सूचीबद्ध कराना चाहते हैं, प्रतिभूतियों का नाम आ जाएगा उसमें, किस प्रकार की प्रतिभूतियां हैं, कितनी मात्रा में निर्गमित की जाएंगी। साथ ही कंपनी का पा, के पार्षद सीमा नियम की जो प्रति है वो उसमें लगानी पड़ेगी कंपनी को आवेदन पत्र के साथ। पार्षद अंतर नियम की प्रति लगानी होगी। यदि ऋण पत्र है तो ऋण पत्र ट्रस्ट डीड की प्रति लगानी पड़ेगी। प्रविवरण की प्रति उसके साथ अटैच की जाएगी। साथ ही जो पिछले पाँच वर्षों का कंपनी का सेल का ऑफर रहा है प्रतिभूतियों का, तो पिछले पाँच वर्ष के विक्रय प्रस्ताव की प्रतियां लगानी पड़ेंगी। या जितने पिछले पाँच साल में जितनी भी कंपनी ने सर्कुलर निकाले हैं, परिपत्र निकाले हैं या प्रतिभूतियों के विज्ञापन से संबंधित जो भी प्रपत्र निकाले हैं उनकी प्रतियां लगानी पड़ेंगी। पिछले पाँच वर्षों से संबंधित जो चिट्ठा है उसकी कॉपी लगानी पड़ेगी कि हमारी बैलेंस शीट में ये सिचुएशन रही है पिछले पाँच वर्ष में। या इसके साथ ही कंपनी ने कौन-कौन से अभिगोपक, दलाल, उपदलाल आदि आदि की नियुक्ति अगर की है पहले तो उनके बारे में डिटेल बतानी पड़ेगी। तो इस इसके साथ ही कोई भी एजेंट है, विक्रय एजेंट हो गया, प्रबंध संचालक है, तकनीकी संचालक या जनरल मैनेजर है, तो इन सब के बारे में डिटेल यहाँ बतानी पड़ेगी आवेदन पत्र के साथ। नेक्स्ट देखिए, पार्षद अंतर्नियम का अनुमोदन करना, approval of article of association, यानी कि जो पार्षद का अंतर्नियम है उसके अनुमोदन का भी यहाँ पर जिक्र किया जाएगा कंपनी के द्वारा कि हमारे पार्षद अंतर्नियम का अनुमोदन हो चुका है। यदि इन चीज़ों से संतुष्ट होता है स्कंद विनिमय केंद्र, तभी वो आगे कार्यवाही करेगा आप सूचीयन के लिए। तो इस सिचुएशन में इसके अंतर्गत क्या करती है कंपनी, पार्षद अंतर्नियम के अनुमोदन में कंपनी स्कंद विनिमय केंद्र को इस आशय से अवगत कराती है कि वो स्कंद विनिमय केंद्र के नियम और शर्तों का पालन करेगी, अंतर्नियम में किसी प्रकार का संशोधन नहीं करेगी। कंपनी को किसी भी संशोधन यदि कंपनी करती है किसी भी प्रकार से तो उसका असाधारण सभा में अनुमति अवश्य लेगी। तो इस प्रकार से ये सारी बातें पार्षद अंतर्नियम के अंतर्गत उसे बतानी होती है।
और इतना बताने के बाद नेक्स्ट है सार्वजनिक प्रस्ताव, पब्लिक ऑफर। देखिए, सार्वजनिक प्रस्ताव के अंतर्गत एक कंपनी को बताना होगा कि वो अपनी प्रत्येक प्रकार की जो भी प्रतिभूतियाँ हैं उसका न्यूनतम 10% भाग जनता को प्रस्तावित करेगी। अर्थात सार्वजनिक प्रस्ताव का मतलब है कि कंपनी द्वारा अपनी प्रतिभूतियों को जन प्रस्ताव के लिए भी खुला रखा जाएगा, जिसके अंतर्गत उसकी न्यूनतम सीमा है संपूर्ण प्रतिभूतियों का 10% और साथ ही ये प्रस्ताव, जन प्रस्ताव का आकार कितना होगा, कम से कम 100 करोड़ रुपए का आकार इसका होगा। साथ ही इनका जो निर्गमन है वो बुक बिल्डिंग तरीके से किया जाएगा, जिसमें 60% भाग संस्थागत निवेशक निवेशकों के लिए रखा जाएगा। संस्थागत निवेशक कौन से हैं? विकास बैंक, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, भारतीय औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम, यूटीआई, एलआईसी, जीआईसी। अर्थात अपनी सूची प्रतिबद्ध अपनी सूचीबद्ध प्रतिभूतियों का 60% भाग इन संस्थाओं को अनुमोदित करे, आवेदित करेगी, अनुमोदित करेगी। नेक्स्ट देखिए, सूचयन की पूर्व शर्तों को पूरा करना। तो इसके अंतर्गत कंपनी को क्या करना पड़ेगा? इसके अंतर्गत जो भी पहले की शर्तें हैं, कंपनी की पूर्व शर्तें हैं, उनका पालन करना पड़ेगा। अर्थात कंपनी क्या करेगी, यदि किसी भी प्रकार से आवेदन करते हैं करते हैं या कंपनी अपनी प्रतिभूतियों का आवंटन करती है तो उसे सभी को आवंटन पत्र एक साथ ही निर्गमित करना पड़ेगा। और अगर किसी कारण से आवंटन पत्र निर्गमित नहीं करती है या कभी-कभी कंपनी अपने अंशों का निर्गमन नहीं कर पाती है, सभी लोगों को आवंटन नहीं हो पाता, अर्थात जब कंपनी आवेदन पत्र मांगती है तो उस सिचुएशन में आवेदन पत्र बहुत बड़ी मात्रा में प्राप्त हो सकते हैं। ऐसी सिचुएशन में सभी को, सभी आवेदनकर्ताओं को अंश प्रतिभूतियों का आवंटन नहीं किया जा सकता। तो जिन व्यक्तियों को आवंटन नहीं किया गया है, नहीं किया जा सकता है, उन्हें खेद पत्र जारी करेगी। और जिन पर, जिनको आवंटन किया जा रहा है उन्हें इस प्रकार की सूचना तुरंत दी जाएगी। साथ ही प्रतिभूतियों के हस्तांतरण, रजिस्ट्रेशन, उपविभाजन, नवीनीकरण आदि का, आदि के समय कंपनी उन्हें रसीद भी देगी। इस प्रकार से जो भी आवंटन किया जा रहा है तो इस सिचुएशन में प्रमाण पत्र 30 दिन के अंतर्गत कंपनी जारी कर देगी। तो इस प्रकार से उसे सूचयन की सभी शर्तों का पालन करना आवश्यक है। तो इस प्रकार से ये सूचयन की पूरी प्रक्रिया है कंपनी की प्रतिभूतियों के लिए। नेक्स्ट देखते हैं प्रतिभूतियों के सूचयन का निलंबन। अर्थात कंपनी ऐसी कौन सी सिचुएशंस हैं जिन, ऐसी कौन सी सिचुएशन है जिनमें प्रतिभूतियों के सौदों को वापस लिया जा सकता है, निलंबित किया जा सकता है। अर्थात स्कंद विनिमय केंद्र जब भी चाहे इस सूचयन को निलंबित कर सकती है।
तो देखिए इसमें कौन-कौन सी परिस्थितियाँ हैं जब एक कंपनी की प्रतिभूतियों के सूचयन को निलंबित किया जा सकता है। यदि एक कंपनी स्कंध विनिमय केंद्र के अंतर्गत उसकी जो भी नियम है और शर्तें हैं सूचयन से संबंधित, यदि उनका उल्लंघन करती है, उनका पालन नहीं कर पाती है, तो ऐसी स्थिति में स्कंध विनिमय केंद्र द्वारा उस कंपनी की प्रतिभूतियों के सूची सूचयन को निरस्त किया जा सकता है, वापस लिया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, स्कंध विनिमय केंद्र के आदेशों का पालन नहीं करना। यदि एक कंपनी स्कंध विनिमय केंद्र द्वारा जो भी आदेश दिए गए हैं उनका पालन करने में असमर्थ रहती है, उनका पालन नहीं करती है, तो ऐसी सिचुएशन में भी स्कंध विनिमय केंद्र उस कंपनी की प्रतिभूतियों के सूचयन को निलंबित कर सकती है, निरस्त कर सकता है। नेक्स्ट देखिए, प्रतिभूतियों के प्रवेश की शर्तों का पालन नहीं करना। अर्थात प्रतिभूतियों के प्रवेश से संबंधित जो भी शर्तें हैं उनका पालन नहीं करती। देखिए प्रवेश से संबंधित शर्तें मैंने अभी बताई थी आपको कि सीमा नियम की प्रति लगाना, पार्षद अंतर नियम की प्रति लगाना, किसी भी प्रकार के पाँच साल के रिकॉर्ड कंपनी के प्रस्तुत करना, बैलेंस शीट से संबंधित <clears throat> या पिछले पाँच साल में क्या व्यापार कंपनी ने किया है उससे संबंधित जो भी रिकॉर्ड्स हैं, यदि उनसे संबंधित किसी भी प्रकार के दस्तावेज कंपनी प्रस्तुत करने में असमर्थ रहती है या गलत दस्तावेज प्रस्तुत करती है, तो ऐसी सिचुएशन में उसकी प्रतिभूतियों के सूचयन को निलंबित किया जा सकता है। अब आप ध्यान दीजिए यहाँ पर एक स्कंध विनिमय केंद्र किसी भी प्रतिभूतियों, किसी भी कंपनी की प्रतिभूति के निलंबन को मैक्सिमम अधिकतम तीन माह के लिए हटा सकता है। और एक कंपनी यदि चाहे तो ऐसी सिचुएशन में उसकी कंप उसकी प्रतिभूतियों के निलंबन से संबंधित जो भी उसे आदेश प्राप्त हुआ है, ऐसे निर्णय के विरुद्ध सेबी में अपनी अपील कर सकती है। अर्थात यदि किसी कंपनी की प्रतिभूतियों के सूचयन का निलंबन हो जाता है, निरस्तीकरण हो जाता है, तो ऐसी कंपनी सेबी के अंतर्गत अपना अपना इस निर्णय को प्रस्तुत कर सकती है, इस निर्णय के खिलाफ जा सकती है वो। तो इस प्रकार से यहाँ सेबी के अंतर्गत वो अपील करने के लिए योग्य है। तो इस प्रकार से ये था सूचयन किस प्रकार से होगी, सूचयन की प्रक्रिया क्या है। इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं पर हम रोकते हैं। नेक्स्ट इसी टॉपिक को अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए thank you very much.